कहीं पर निगाहें कहीं पर निशाना, क्या है भारत का असली खेल? G20 में भारत ने हवा की तरह उड़ा दिये 2700 करोड, क्या हुआ भारत को फायदा? ये है भारत का असली टारगेट, जिसे देखकर डरे अमेरिका, चीन और पाकिस्तान. किस धमाके के इंतजाम में है भारत? इस बार उड़ेंगे पूरे यूरोप के चीथड़े. भारत के आगे मांगनी होगी माफी. कैसे पचपन देशों का सर्ताज बनने जा रहा है भारत? पूरे यूरोप की जेब खाली करवा लेगा भारत. दोस्तो आज भारत इस मुकाम पर पहुच चुका है जिसके पीछे हजारों वर्ष की बहुत बड़ी यात्रा जुड़ी है. अनंत अनुभव जुड़े हैं. हमने हजारों वर्षों का उतकर्ष और वैभव भी देखा है. हमने विश्व के सबसे अंदकार में दोर को देख दिल्ली में 9 और 10 सितंबर को G20 के महमान जुटने वाले हैं. G20 सम्मेलन के महा आयोजन को लेकर दो दिनों तक दिल्ली में कई प्रतिबंद लगाए गए हैं. G20 को लेकर दिल्ली में कई सेवाओं, रेल, मेट्रो, बस, ओफिस, बाजार बन रहेंगे. G20 सम्मिट की मेजबा रुपे फूग डाले हैं. लेकिन अभी भी बहुत से लोगों को इसके फायदे के बारे में नहीं पता कि इतना खर्च करके भारत को क्या मिलेगा? आईए बताते हैं भारत का सबसे बड़ा टार्गेट क्या है? अगर ऐसा हो गया तो गजब हो ही जाएगा. देखे भारत G20 में Global South के देशों के मुद्दों को भी उठा कर इस पूरे शेत्र का नेतरताव हासिल करना चाहता है. G20 के मंच पर आर्थिक विकास, परियावरण, स्वास्थ, शिक्सा और कारोबार के शेत्र में सयोग बढ़ाने पर भी चर्चा होगी. P.M. Modi को भरोसा है कि भारत 2047 तक व इन विकास, सील और अलप विक्सित देशों के हितों को G20 के एजन्डे में जगे दिला कर भारत इन देशों के Global Leader के रूप में जाना जाएगा. G20 सिखर समेलन में भारत की सफलता के नजरिये से सबसे बड़ा कदम होगा European Union की तरज पर 55 देशों वाले African Union यानि की AU को इस बनाने की कोशिशों में जुटा हुआ है. अभी हाल ही में G20 के लिए भारत के शेरपा, अमिताब कांत ने जानकारी दी थी कि भारत के इस प्रस्ताव को लेकर सदस्य देशों की और से सकारात्मक रुख दिख रहा है. African Union स्थाई सदस्य बन चुका है, तो ये भारत की सबस सबसे बड़े महाद्वीप अफरीका में तमाम देशों की सहभागिता सुनिश्चित करना चाता है. इसके जरिये भारत के उस दावे को वैश्विक मंजूरी भी मिलेगी, कि भारत Global South के देशों की बुलंद आवाज बन चुका है. इसके साथ अफरीका के 50 से जादा देशो में भारत को लेकर भरोसा और मजबूत होगा. अफरीका महाद्वीप में भारते हितों का संगरक्षन भी सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी. इसके अलावा दुनिया के 100 से जादा गरीब और अलप विक्षित देशों में भारत के प्रती नजरिये में काफी बदलाओ द करीब देशों को मिलने वाली आर्थिक मदद, क्लीन एनरजी को लेकर अलप विक्षित देशों को तकनी और आर्थिक मदद, खाद्यान सुरक्षा और सप्लाई चेन का मसला काफी महतुपरण है. इन मुद्दों पर भारत की बातों को कोई भी देश नजर अंदाज नहीं क कर सकता. ऐसा करवा लेने के बाद भारत अमेरिका की कुर्सी छीनने का सबसे प्रबल दावेदार हो जाएगा. जैसा अमेरिका, यूनियन और नाटो के बल पर सबको आँखे दिखाता है, वैसे ही भारत निकल कर आ गया आएगा. अब अमेरिका की बात चल रही है तो इनके बारे में जान लेते हैं कि अमेरिका भारत को कौन सा गिफ्ट दे रहा है. देखिया अमेरिका भारत की तरफ हतियार बेचने के लिए आ रहा है, जो उसका हमेशा से धंदा रहा है. रक्षा शेत्र में आत निर्भरता पर जोर के बावजूद भारत दुनिया के सबसे प्रक्षा पार्टनर रूस के कुल हतियार निर्यात का तेज पर्तिशत से अधिक अकिला भारत ही आयात करता है। यही कारण है कि हाल में अमेरिका ने भारत का सबसे बड़ा रक्षा पार्टनर बनने की मनशाद जाहिर की और इसके लिए यह जरूरी है कि भारत को रूस से दूर किया जाए। इसे हम Business Point of View से एक बड़ा फायदा देख सकते हैं। भारत की Credibility बढ़ने से International Investors का भारत को लेकर और सकारात्मक रुख बनेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि चाइना जो कि एक Manufacturing Hub है वहां से कई देश अपनी कमपनियों को निकालने की तयारी कर रहे हैं। ऐसे में अगर ऐसा होता है तो उस थीती में भारत उन सभी के लिए एक अच्छा destination हो सकता है। भारत में विदेशी निवेश लगातार बढ़ेगा। होने से कई देशों की एकोनोमी को Long Term और Short Term दोनों में फायदा मिलेगा। और मिल भी रहा है। दिल्ली के Luxury Real Estate सेगमेंट को इस बैठक से काफी बढ़ावा मिला है। Residential के अलावा Commercial Property की भी डिमांड बढ़ रही है। G20 की वज़े से होटल इंडस्टी को सबसे जादा फायदा मिला। राजधानी दिल्ली के साथ साथ NCR के होटल के कमरों की बुकिंग फुल है। इतना ही नहीं कोरोना और लोगडाउन के दोरांज जो टूरिजम सेक्टर ठप पड़ गया था। G20 सम्मिट से उसे बड़ा बूस्ट मिला है। G20 देशों की हिस्सेदारी 85% की है। जाहिर है कि जब भारत की जमीन पर दुनिया की महाशक्तियों का मिलन होगा तो मेजबान देश को इसका फायदा होगा। भारत के लिए ये लमहा एतियासिक होने वाला है। G20 की मेजबानी कर दुनिया में भारत की आवाज बुलंद होगी। दोस्तो अब आप हमें कमेंट सेक्षन में बताएं कि अमेरिका के इस खुलासे से आप क्या समझते हैं। और ये भी बता दीजेगा कि दुश्मन के खिलाव भारत की रन्नीति कितनी कारकर सावित होगी। और बिना जैहिंद लिखे कहीं मत जाईएगा। अगर आपको हमारी कोशिश अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें इस वीडियो को और इसी तरह की और जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जितना हो सके इस वीडियो को शेर करना ना भूलें। धन्यवाद।